Vicharon ki prachand shakti और प्रतिक्रिया। अपने आदर्श तक पहुँचने के लिए व्यक्ति को अपने सारे विचार उसी उद्देश्य की पूर्ति में लगा देने चाहिए, क्योंकि बिखरे रहकर भी विचारों का महत्व समाप्त हो जाता है। जिस प्रकार झाड़ू की अलग अलग सींकें व्यर्थ हैं, उसका कोई उपयोग नहीं है, उसी प्रकार विचारों का बिखराव भी अपना कुछ स्थान नहीं रखता। लक्ष्य की ओर मन, वाणी और कर्म का समन्वय करके बढ़ना चाहिए, तभी सफलता हाथ लगती है। मनुष्य प्रत्येक कार्य विचारों से प्रेरित होकर करता है। हवाई जहाज़ आकाश में उड़ता है और कुतुबनुमा की सुई से उसे ये पता लगता है कि उसे किस दिशा में चलना है, और वो सैकड़ों मील लंबा रास्ता पार कर जाता है। विचार कुतुबनुमा की सुई के सदृश हैं। वो मनुष्य को इंगित करते हैं कि तुम्हें किस दिशा में चलना चाहिए। मनुष्य को ज्ञान और विचार की संपदा देकर भगवान ने भेजा है। विचार न होते तो मनुष्य रीछ बंदरों की तरह घूम रहा होता। संसार में जो सुंदरता दिखाई देती है, वो मनुष्य के विचारों का परिणाम है। विचारों का उपयोग निस्संदेह अतुल्य है। विचारों को जिस दिशा में लगा दिया जाता है, उसी ओर प्रगति होने लगती है और सफलता का मार्ग प्रशस्त हो जाता है। akhand Jyoti, अक्टूबर 1975, पृष्ठ तीन।